पिड़ाम दोस्तों मैं आरोयाब सभी का दिल से वेलकम करती हूँ उमीद करती हूँ आप सभी से होंगे और पॉजिटिव होंगे इतनी प्यारी कुपसुर सी चैनल मेसेज लेके आई हूँ सबसे पहले तो आप सभी को इस नई पोर्टल की यानि वन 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 पोर्टल की सारी ब्लैसिंग स्टाटिंग हो चुकी है एनरची हम सबके लिए तो सबसे पहले मैं बात करूंगी डिवाईन मैस्क्लीन के वारे में उनकी करणट एनर्जी के बारे में तो रहिद श्यादा एं यहां बहुत जादा ही फॉप क्रियेट कर हैं सबसे ज्यादा या long separation चल रहा था उन लोगों की तो अब बल्ले बल्ले होनी वाली है क्योंकि अब ready हो जाओ आपकी life में वो time अप जा रहा है जो time आप अगले काफी समय से face कर रहे थे ठीक है तो अब आपकी life में खुश्य आने वाली है तो अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे masculine आपकी life मे जब जैसे ही enter करेंगे आपसे call messages करेंगे तो थोड़ा सा आपको patience दिखाना है relax रहना है past life का कुछ भी आपको create नहीं करना है क्योंकि यह जो one one का portal है यह आपके energy को double करेगा ठीक है जिस energy में है उस energy को और ज़्यादा increase कर देगा तो make sure कीजिएगा इन दिनों में कि आप क्य सोच रहे हैं क्या कर रहे हैं क्योंकि 1111 यह एक archangel Michael का number है जो कि तथा अस्तू करता है यह बोलता है कि ठीक है अच्छा बाबू तुम यह सोच रहे हो तो तथा तथा अस्तू ठीक है तो यह energy आपकी रहेगी तो आप right now जो भी सोच रहे होगे सोच रहे हो या सोचोगे वही आरके इंजल माइकल या यूनिवर्स या यह पोर्टल आपको दे देगा दूसरी बात यह कि right now किसी को ना यह experience या ऐसा आपको अनुभव हो सकता है कि किसी को अचानक थाड़ाई पे vibration फील हो दर्द हो सकता है मतलब जो हमारा थाड़ाई होता है वहां पे या पीछे के एनर्जी बहुत ज़्यादा घूमती हुई फील हो सकती है या किसी को solar plexus या कहीं पे भी चक्राज में आपको ना एनर्जी का बहुत intense feeling हो सकती है तो इन दिनों आपको घबराना नहीं है एक्चुली मैं यहां पे जो 11-11 पोर्टल है यानि कि पनबन का जो पोर्टल हमारी लाइफ में start हो चुका है तो यह जो है कि आपकी एनर्जी को एक तरह से alignment में ला रहा है और जैसे जैसे आपको जहां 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 जिस चक्रा में आपको दर्द या कुछ ऐसा feel हो रहा है तो वहां से आपकी बहुत बड़े blockages को जो है remove किया जा रहा है release किया जा रहा है जि अपने आपको demotivate नहीं करना है या डरना नहीं है या fear वाली energy में नहीं जाना है मैं बात करना चाहूंगी divine masculine की current energy की यह तो अथे आपके experience जो आपको feel हो सकते हैं आपको लग सकता है कि ऐसा मतलब क्यों हो रहा है कहीं हम toxic energy में तो नहीं है या फिर कोई negativity हमें effect नहीं कर रह नहीं करेगी बस थोड़ा सा planet की energy से बचके रहेगा क्योंकि यहां पर यह होगा tit for tat यानि कि जैसे को ऐसा तो आप जो भी create करेंगे वही आपको return में मिल जाएगा तो आपको जो नहीं चाहते हैं कि ऐसा आपकी life में हो तो ऐसा फिर आपको किसी को देना नहीं है नहीं फिर जिनकी life में third party अभी भी मौजूद है या अभी भी उनका थोड़ा सा issue या उसा create हो रहा है तो उनको यहां उनके लिए message है divine की तरफ से कि अभी आपको घवराने की जरुवत नहीं है वो एक थोड़ा बहुत रहता है ना कि कुछ चीजे जाने में थोड़ा सा time लेती है तो मान नहीं रहे थे तो यहां आपके partner ना वो प्रॉपोजल लेके आ रहे हैं कि उनकी family मान गई है और आपको वो एक marriage प्रॉपोजल देना चाहेंगे ठीक है तो आपको यहां करना क्या है यहां पर थोड़ा सा ना masculine जो है थोड़ी से effect में रहेंगे toxic energy के में toxic toxic का मतलब यह न energy एंडर के तू और राहू थोड़ा सा उनको ना effective वनाएंगे उनकी energy को और यह अच्छे के लिए होगा कि होता है ना कि जब लाइप में थोड़ा सा दुख आता है या थोड़ी सी चीजें ऐसी होती है या फिर हम अकेला फील करते हैं या फिर हम बिल्कुल अकेले रह जात इस तरह से आपके masculine जो है इस तरह से आपको महसूस कर रहेंगे और याद कर रहे हैं तो बहुत जल्दी ना अपने ego को side में रखके अपने toxic behavior को side में रखके उसे release करके आपसे वह contact करेंगे आपसे वह बात करेंगे और दूसरी बात यह है कि यहाँ पे आपके emotion भी बहुत हा परिशान कर सकते हैं thought यह परिशान करेंगे कि जो चीज़ें आपकी life में हो रही हुँगी ना वह आपको थोड़ा सा समझ में नहीं आएगी तो उनके लिए ना मतलब परिशान होने के लिए नहीं जाना है या toxic create नहीं करना है fear create नहीं करना है doubt create नहीं करना है वहां पर की एनरजी करीब आएगी यानि की यूनियन में आएगी वैसे वैसे कुछ चीजे ना आपके जो थोटे-चोटे जो ब्लॉक के जिस रह गए हैं आप दुनियों की एनरजी को ले करके तो वह थोड़े से यहाँ पर सर्फिस लेवल पर आएगी राइट तो यहाँ पर जो अबस अपनी अविरनेस के साथ देखना है और आल यह जो हमारा नवंबर जो मन्त है पता नहीं क्यों मेरी जीव सिलिफ हो रही है तो जो नवंबर मन्त है यह आपके पूरी तरह से यूनियन को ले के आया है यूनियन के साथ साथ मैरिज तो आपकी कन्फॉर्म यहाँ पर बहुत लोगों की मैरिज जो है फिक्स होने वाली है तो बहुत बहुत बदाई हो क्वाट प्लैस मेरी तरफ से भी और प्लीज जिसकी भी शादी होना मुझे मीठा वेजना या चकलेट भीजना मत भूलिएगा ठीक है तो जल्दी से यह लड़ू लड़ू तयार कीजिए और शादी का प्लान क्रियेट कीजिए एंड एक और बात याद आया मुझे जो मेजर थी जो मैं बताना भूल गई राइट ना यह जो टाइम रहेगा आप जो चाहते हैं वो क्रियेट करना शुरू कर दीजिए सोचना शुरू कर दीजिए या फिर एक ऐसे करो मालों आप आप लोगों की बाते हो रही हैं आपका सापरिशन एंडिंग हो रहा है यह चीज अभी से फील करना शुरू कर दो आँखे बंद करके वह आपका मेरीटीशन भी हो जाएगा साथ में आप उनके एनर्जी से इंटरनली आप उनसे कनेक्ट हो जाएगे और जैसे ही आपकी एनर्जी इंटरनली उनसे कनेक्ट हो जाएगी तो आप दोनों का जो सेपरिशन का जो टाइम और पीरियड है वो सौर्ट हो जाएगा बहुत जल्दी आप दोनों एक दूसरे के कॉन्टेक्ट में आ जाएगे तो यहाँ पे ना सब कुछ आपकी help करेगा बस थोड़ा सा आपको चीजों को करना होगा और patience रखना होगा और overthinking तो बिलकुल नहीं करनी है अपने आपको overthinking से बचाने के लिए क्या करना है deep breathing करनी है ताकि आप थोड़ा सा relax feel करें तो यह पूरा मन जो है आपके लिए बना है आपके लिए है टिवाइन की ठेरो सारी blessings आपको मिलने वाली है तो अब achieve करने के लिए ready हो जाएए और please मुझे भी आपके मतलब आपकी जो भी हो मतलब कुछ भी आपकी life में हो मुझे share करना मत भूलिएगा क्योंकि मैं भी prayer करूँगी universe को thank you करूँगी and just not madाऊँगी मैं भी बोलते है ना कि जब कुछ अच्छा होता तो पांस दिए और लगाऊँगी मैं अपने prayer पे तो मुझे खुशी होगी light or activate हो जाएगी मेरे room की तो मुझे बताईएगा जो भी आपकी life की कुछ भी आप मतलब वो हो अगर आप यहां comment में नहीं बता सकते हो ठीक है मैं ज़रूर wait करूँगी आपके messages का तो अभी के लिए चलती हूँ क्योंकि अभी मुझे जाना है फिर next में आपकी लिए और energy अपडेट लेके आऊंगी तब तक अपना धिहान रखना है खुश रहना है और खुशिया फेलाते रहना है अब बस अपनी light पे धिहान देना है टार्कनेस को गोली मारनी है ठीक है बाबाई